जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, जैसा कि यूपी पुलिस का सत्रह तारीख का फर्स्ट शिफ्ट का पेपर हो चुका है और दोस्तों जो यूपी पुलिस का अठारह तारीख में और जो सत्रह तारीख का सेकंड शिफ्ट का पेपर है और अठारह तारीख का फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट का पेपर है, उन अभ्यर्थियों के लिए अंतिम टिप्स दिए जा रहे हैं कि आप इनको अगर फॉलो करते हैं तो आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। जैसा कि आपको उत्तर प्रदेश पुलिस साठ हज़ार दो सौ चवालीस सिपाही भर्ती में अभ्यर्थियों को अंतिम टिप्स, जो अंतिम टिप्स दी जा रही है उनके बारे में बात कर लेते हैं कि पहली टिप्स है आपकी, जिसने अभी अपना एडमिट कार्ड नहीं निकलवाया है आज अपना एडमिट कार्ड निकलवा लें। यानी जो अठारह तारीख वाले अभ्यर्थी अगर उन्होंने एडमिट कार्ड नहीं निकलवाया तो आज वो अपना एडमिट कार्ड निकलवा लें। एडमिट कार्ड की दो फोटो कॉपी निकलवा लें, एक अपने पास रखें रख लें और एक एग्ज़ाम के साथ ले जाएं। दो फोटो कॉपी करा लें आप, कलर या ब्लैक एंड वाइट कोई भी, एक उनमें से आप अपने साथ लेकर के जाएं और एक अपने घर पर रख दें। सेकंड टिप्स है आपकी, जिनके फ़ोटो में दिक्कत है वो अपने दो रंगीन फ़ोटो अपने साथ ले जाएं। परीक्षा में जब जाएं तो आपको दो रंगीन फ़ोटो अपने पासपोर्ट साइज के बनवा करके लेकर के जाएं। अगर आपने नहीं बनवाए तो अभी आप अपने दो फ़ोटो बनवा लें। तीसरी जो पॉइंट है हमारा वो है अपना Aadhaar card, PAN card, voter ID card, जिस आईडी में सभी डिटेल सही हैं उसको अपने साथ लेकर के जाएं। यदि आपके पास Aadhaar card, PAN card, voter ID है, उन तीनों आईडी में से अगर जिसमें आपका फ़ोटो और डिटेल आपकी सही है वो आईडी अपने साथ लेकर जाएं। अगर आधार कार्ड आपके पास है तो आप आधार कार्ड ही लेकर के जाएं, क्योंकि उसमें आपका फ़ोटो भी होता है और डिटेल भी अच्छे से होती है। अगर आधार कार्ड में कोई दिक्कत है तो आप वोटर आईडी कार्ड ले जा सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस भी लेकर के जा सकते हैं या पैन कार्ड भी लेकर के जा सकते हैं। अब दोस्तों चौथा पॉइंट है, दो काले या नीले बॉल पेन अपने साथ रखकर ज़रूर ले जाएं। जेल पेन का यूज़ ना करें, यानी कि अपने पास दो दो काले या नीले दो पेन लेकर के जाएं। और ख़ासकर हम जो बताएंगे आपको काले कलर से ही अगर आप गोला करें तो अच्छा रहेगा। तो बॉल पेन आप काले कलर के मोटी निब वाले लेकर के जाएं, जिनसे आप गोला करें तो आसानी से गोला हो जाए। जेल पेन का प्रयोग बिल्कुल भी ना करें। पांचवी टिप्स है दोस्तों, परीक्षा केंद्र पर कम से कम दो घंटे पहले अवश्य पहुंच जाएं। अगर आप लेट लेट जाओगे तो आपको मानसिक तनाव से होकर भी गुजरना मानसिक तनाव से होकर भी गुजरना पड़ सकता है और आपको पेपर अच्छा नहीं हो सकता। आप अपने एग्ज़ाम सेंटर पर लगभग डेढ़ दो घंटे पहले पहुंच जाएं और अपनी एंट्री करा लें और अपना जो पेपर है उसे बहुत ही अच्छे से और जो आपका माइंड है उसे संतुष्ट करके अपने पेपर को हल करें। छठा जो पॉइंट है हमारा वो है परीक्षा केंद्र के पास परीक्षा केंद्र के पास आसपास के नकारात्मक लोगों से बचें, किसी से वहाँ पर फालतू बात नहीं करें, एकांत में बैठें और माइंड रिलैक्स करें, थोड़ा थोड़ा पानी पीते रहें। यानी कि आप परीक्षा केंद्र पर जाओगे तो आपको ऐसे भी लोग मिल जाएंगे आपसे कहेंगे कि हम नकल चलवा देंगे या हमें इतने पैसे दे दो हम आपको पास करा देंगे। तो ऐसे लोगों से बचें, ऐसे नकारात्मक लोगों से बचें। अपने जो आपने तैयारी की है अपनी मेहनत और अपने दम पर ही सिलेक्शन पाएँ और अलग बैठें, रिलैक्स रहें, माइंड को स्थिर रखें और माइंड फ्री करके अपने एग्ज़ाम हॉल में जाएं और परीक्षा को अपना पूर्ण अच्छे तरीक़ा से करें। और दोस्तों एग्ज़ाम हॉल में बैठने से पहले पानी पी लें और अगर टॉयलेट है तो टॉयलेट जा कर के अपने साफ और अच्छे मन से बैठकर अपना एग्ज़ाम दें। नेक्स्ट क्वेश्चन है सात, नेक्स्ट पॉइंट है सातवां, जिन अभ्यर्थियों का पेपर कल यानी कि कल होने वाला अठारह तारीख में और आज जो सेकंड शिफ्ट का आज कुछ नया नहीं पढ़े और आज का पेपर देखकर देख कर जाएं। जो आज पेपर सेकंड शिफ्ट का हुआ उसे देख कर जाएं, फालतू में नया नहीं पढ़ें, जो आपने पढ़ा रिवाइज कर लें। और दोस्तों जो पेपर फर्स्ट शिफ्ट का आया उसी आधार पर आप पढ़ करके जाएं। आठवां पॉइंट है, अंत में आप बेफिक्र और अपने आप में कॉन्फिडेंट रखें कि हमने जो पढ़ा है वह सबसे अच्छा पढ़ा है और इनफ पढ़ा है। जो भी क्वेश्चन आएगा अगर आउट ऑफ सिलेबस तो वह सबके लिए है, उससे हतोत्साहित न हो। समय बचे तब उस पर कोशिश ज़रूर करें। अगर आपका समय बचता है तो कठिन प्रश्नों को भी देखें, उन्हें हल करें। अगर आपको तुक्का लगाना है तो दो पॉइंट में अगर आपको कन्फ्यूज है, दो ऑप्शन में कन्फ्यूज है तो आप तभी को तुक्का लगाएं। तीन या चार में अगर कन्फ्यूज हो रहा है तो आप तुक्का ना लगाएं। नवा पॉइंट है, परीक्षा हॉल में किसी से भी बात नहीं करें, नहीं पर्ची आदान प्रदान करें। ऐसा आप नकल की श्रेणी में आओगे तो परीक्षा हॉल में बैठने के बाद किसी से बात नहीं करें, ना ही कोई लेन देन करें पर्ची का, पेन का, किसी चीज़ का। अगर ऐसा आप करते नजर आए तो आप नकल के दायरे में आ सकते हैं, आपके साथ कार्रवाई की जा सकती है, तो आप इस चीज़ से बचें। दसवां है, अगर किसी क्वेश्चन में डाउट हो, होता है तो उसका अंग्रेजी संस्करण ही मान्य होगा। आप अंग्रेजी में पढ़कर इसका आंसर चुनें। अगर आपको हिंदी में क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा है तो आप उसे अंग्रेजी में पढ़ सकते हैं। हिंदी को छोड़कर बाकी तीनों भाषाओं जैसे जीके हो गया, मैथ हो गया, रीजनिंग हो गया, वो आपके हिंदी और इंग्लिश में दोनों में आपका क्वेश्चन दिया है। अगर आपको हिंदी में समझ में नहीं आ रहा है तो आप उसे इंग्लिश में पढ़ के हिंदी में भी निशान लगा सकते हैं, तो उसका उत्तर दे सकते हैं। ग्यारहवां पॉइंट है आपका, अंत में यह कहूँगा कि पॉजिटिव रहें और अफवाहों से दूर रहें। अपना जितना पढ़ा है ईमानदारी से आप अच्छा कर कर जाएंगे। हमें आशा है कि आप सफल हो जाएंगे। आपने जो पढ़ा है अच्छा पढ़ा है, मेहनत की है, रात दिन मेहनत की है, पेपर के प्रति बहुत ही आपने ईमानदारी निभाई है और ईमानदारी से आप पेपर देने वाले हैं और आपका सिलेक्शन भी होने वाला है। और लास्ट में दोस्तों आपको हमारी तरफ से अग्रिम बधाई एवं शुभकामनाएं। आपका पेपर अच्छा हो, जिनका हो गया उनके लिए बधाई और जिनका होने वाला है उनके लिए भी बधाई। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, धन्यवाद।